नमस्कार बच्चों, आज हम इस वीडियो में आपके दूसरे पाठ विद्यालय से खेल दिवस का अभ्यास प्रश्न करेंगे। अगर आपके पास पुस्तक है बच्चों तो आप अपनी पुस्तक निकाल लीजिए ताकि आपको इजी हो और आप फटाफट से उसके आंसर लिख सकें। ठीक है, चलिए शुरू करेंगे। सर्वप्रथम हम मैंने यहाँ पे एक स्क्रीन शेयर किया बच्चों, किम पुल्लिंग रूप का शब्द रूप है ये, सर्वनाम शब्द रूप। ठीक है, देखेंगे बच्चों ये यहाँ पे क्यों दिया गया है, क्योंकि आज हम जो है वो क्या करने वाले हैं, सर्वप्रथम हम प्रश्न निर्माण करने वाले हैं। स्थूला, स्थूल पदानि आदित्य प्रश्न निर्माण कुरु, आपके पुस्तक में होगा ये। ठीक है, आपको लिखित के तीसरे बीट में ये मिलेगा। तो बच्चों हम प्रश्न निर्माण समझने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, किम पुल्लिंग शब्द रूप का शब्द रूप पढ़ेंगे। सिर्फ पुल्लिंग ही नहीं, किम सर्वनाम का हम स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग भी पढ़ेंगे और समझेंगे। क्यों जरूरी है, क्योंकि मैं आपको इसका अर्थ बता दूं। कह का मतलब होता है कौन, को का मतलब हो, कौ का मतलब होता है कौन दोनों, और के का मतलब कौन शब्द। ठीक है ना। तो आपको समझ में आ रहा है कि ये पूरे के पूरे जो किम शब्द रूप हैं वो एक प्रश्नवाचक शब्द को लेकर चलते हैं। ठीक है ना। जब हमें प्रश्नवाचक शब्द मिलेगा तभी हम प्रश्न का निर्माण भी कर पाएंगे। तो फटाफट से हम किम शब्द रूप पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। प्रथम पुरुष में कह कौ के कम कौ कान, द्वितीय तृतीया केन काभ्याम कैहि, चतुर्थी कस्मै काभ्याम केभ्यः, पंचमी कस्मात् काभ्याम केभ्यः, षष्ठी कस्य कयोः केषां, सप्तमी कस्मिन् कयोः केषु। ठीक है बच्चों, यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले स्त्रीलिंग या पुल्लिंग के शब्द रूप पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम कारक में जाएंगे क्योंकि वो भी बहुत जरूरी है। प्रथम, प्रथमा विभक्ति का क्या अर्थ होता है? कर्ता, यानी जो कार्य को करता है, व्यक्ति, पर्सन। ठीक है ना, वो संज्ञा का हो या सर्वनाम का हो, उसका कोई नाम हो, नाउन हो वो या प्रोनाउन हो। ठीक है ना।
प्रथमा विभक्ति किससे, किसको दर्शाती है? हमारे कर्ता को, यानी जो कार्य करता है। द्वितीय विभक्ति कर्म को दर्शाती है, काम क्या हो रहा है। तृतीय विभक्ति कर्म के साधन को दर्शाती है, माध्यम को, कि कार्य किससे हो रहा है। चतुर्थी विभक्ति को, किसके लिए कार्य जो है वो कर्ता जो कार्य जिस माध्यम से कर रहा है वो किसके लिए कर रहा है। चतुर्थी विभक्ति किसके लिए कार्य हो रहा है। पंचमी विभक्ति कहाँ से कार्य हो रहा है, यानी यहाँ पंचमी विभक्ति क्या होता है? अलगाव, बिछड़ना, ठीक है ना, अलग होना। कोई व्यक्ति, वस्तु, स्थान किसी चीज से अलग होते हैं तो वहां पे पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तृतीया में भी पंच से ही आता है, पंचमी में भी से आता है। करण से, अपादान से, लेकिन करण साधन होता है, यानी कोई माध्यम होता है करने का, और अपादान क्या होता है? स्थान से, स्थान को सूचित करता है कि वहां से ये कार्य, स्थान, डर, व्यक्ति, ठीक है, जैसी चीजों को यहाँ पे पंचमी विभक्ति अपादान कारक दर्शाता है। षष्ठी विभक्ति क्या होती है? पंचमी में तुलना भी होता है, इससे ये अच्छा है, ठीक है। आगे जाएंगे षष्ठी में, संबंध दर्शाना, कार्य किसके संबंध में हो रहा है, कौन किसका क्या है। सप्तमी अधिकरण, स्थान सूचक, कहाँ से कार्य हो रहा है, ठीक है ना, कहाँ पे कार्य हो रहा है, किस में हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, पूरा एक बार देखेंगे। कर्ता ने प्रथमा विभक्ति, कर्म को द्वितीय विभक्ति, करण से तृतीय विभक्ति, संप्रदान चतुर्थी विभक्ति, अपादान से पंचमी विभक्ति, संबंध का के की षष्ठी विभक्ति, अधिकरण में पर सप्तमी विभक्ति, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ये क्या है? स्त्रीलिंग का, और ये नपुंसकलिंग। चलेंगे पहले स्त्रीलिंग पढ़ेंगे। का के काह, काम के काह, कया काभ्याम का भी, कस्यै काभ्याम काभ्य, कस्याः काभ्याम काभ्य, कस्याः का कयोः कासाम, कस्याम कयोः कासु। आ जाएंगे नपुंसकलिंग में। नपुंसकलिंग में सिर्फ दो, यानी प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति ही अलग हैं, बाकी सारे के सारे पुल्लिंग के हैं। फिर से देखेंगे ऊपर जाके, किम के कानी, किम के कानी। प्रथमा में भी किम के कानी, क्या, क्या दोनों, क्या सब, ठीक है ना। द्वितीय विभक्ति में भी ऐसे ही।
तृतीय विभक्ति में वापस आएँगे तो देखेंगे सारे के सारे पुल्लिंग के ही हैं। केन काभ्याम के ही, कस्मै काभ्याम केभ्य, कस्मात् काभ्याम केभ्य, षष्ठी कस्य कयो केशाम, सप्तमी कस्मिन कयो केसु। तो बच्चों, हमने अभी किम सर्वनाम का पुल्लिंग शब्द, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग जान लिया है। अब हम आगे आएँगे अपने अभ्यास कार्य पर, यानी प्रश्न निर्माण पर। देखेंगे प्रश्न निर्माण कैसे करेंगे। देखिए बच्चों, यहाँ पे उत्तर भी दे दिया है, लेकिन उत्तर ये कैसे आया? हमें, मैंने लिख दिया इसलिए आया, ये सही है या गलत है वो आपको भी जानना ज़रूरी है। देखेंगे, मल्ल युद्धे रोहिता विजयी अभवत। रोहिता स्थूल पदानी यानी मोटे अक्षरों में जो लिखा है, रोहिता कह, ठीक है ना, मल्ल युद्धे विजयी अभवत, मल्ल युद्धे रोहित विजयी हुआ, मल्ल युद्ध में रोहित यानी कुश्ती में रोहित विजयी हुआ। कुछ अब हम प्रश्न कैसे हिंदी में बनाएँगे, मल्ल युद्ध में कौन विजयी हुआ, तो कौन कौन, पुल्लिंग ले लेंगे, रोहित है यहाँ पे, तो जब पुल्लिंग लेंगे तो हम यहाँ देखेंगे क्या आया है, प्रथमा विभक्ति का एक वचन, रोहित एक वचन था, कह आया है, ठीक है। तो हम चलेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पे, कह। छात्रा मुख्य अतिथि स्वागतम अकुर्वन्, छात्र जो है मुख्य अतिथि का स्वागत किए। अब देखेंगे किसका पुल्लिंग का शब्द रूप है, किसका स्वागत किए, तो मुख्य अतिथि का स्वागत किए। अब देखेंगे किसका, किसका के की, किसका, षष्ठी विभक्ति में कस्य आएगा, तो यहाँ पे कस्य हो जाएगा। ते विद्यालयम आगच्छताम, वे विद्यालय आए, वे दोनों विद्यालय आए। देखेंगे बच्चों, ते विद्यालयम आगच्छताम, वे दोनों विद्यालय आए। विद्यालय क्या है, स्थान है, तो स्थान के लिए हम क्या करेंगे, कुत्र का, कुत्र का मतलब होता है कहाँ, ठीक है, कुत्र का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। वे दोनों कहाँ आ रहे हैं, आए, सॉरी, चलिए आगे बढ़ेंगे। सैनिक छात्रा पथ संचालनम अकुर्वन्, सैनिक छात्राः पथ संचालनम अकुर्वन्, सैनिक छात्र पथ संचालन किए। कौन पथ संचालन किए, पथ, कौन पथ संचालन किए, तो हम क्या देखेंगे इधर, सॉरी बच्चों, के, कौन, बहुवचन का प्रयोग है तो क्या आएगा, के।
ठीक है, आगे देखेंगे, कल्पना प्रथमम स्थानम अविंदत। कल्पना जो है प्रथम स्थान प्राप्त की। कल्पना कौन सा स्थान प्राप्त की? तो कम। प्रथमम, प्रथम स्थान किसको दर्शा रहा है? कर्म को दर्शा रहा है तो कम कौ कान। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? कम। हो गया बच्चों, आगे बढ़े। चलिए आगे हम करेंगे वचन परिवर्तन। ठीक है, वचन परिवर्तन। वचन परिवर्तन करने के लिए क्या करना है हमें? सर्वप्रथम मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष और प्रथम पुरुष के बारे में जानना है। बहुत इजी है, आपने पिछली कक्षा में भी आपको ये पढ़ाया गया था। फिर से एक बार पुनरावृत्ति करते हुए हम चलेंगे। देखेंगे बच्चों, एक वचन में प्रथम पुरुष में सह, स्त्री पुल्लिंग में सह, स्त्रीलिंग में सा और नपुंसकलिंग में तत् आता है, जिसका अर्थ होता है वह। ठीक है, द्विवचन में तौ पुल्लिंग, ते स्त्रीलिंग और ते नपुंसकलिंग में भी आता है, जिसका मतलब होता है, इसका अर्थ होता है हिंदी में वे दोनों। बहुवचन में ते पुल्लिंग, ताह स्त्रीलिंग, तानी नपुंसकलिंग, जिसका अर्थ होता है वे सब। आगे देखेंगे मध्यम पुरुष को त्वम, तुम। इसमें ना स्त्रीलिंग है, ना पुल्लिंग है, ना नपुंसकलिंग है। ठीक है बच्चों, तो इसको सिर्फ तुम, हम किसी से बात करते हैं तो हम स्त्रीलिंग और पुल्लिंग को नहीं दर्शाते हैं, हम सीधे उससे बात करते हैं। तो तुम और मैं के लिए, मैं मैं किसी से बात करूँगी या मैं अपने बारे में बताऊँगी तो मैं ये नहीं बताऊँगी कि मैं एक लड़की हूँ, या आप ये नहीं बताओगे कि आप एक लड़की हो या एक लड़के हो। अपने आप वहाँ पे ना स्त्रीलिंग बताओगे ना पुल्लिंग बताओगे, आप तो अपने बारे में बताओगे तो सिर्फ अपने बारे में बताओगे, ठीक है ना। या किसी के बारे में बात कर रहे हो तो आप उससे बात करोगे, या उसको ये, ये इंडिकेट नहीं करोगे कि आप स्त्रीलिंग हो या पुल्लिंग हो। लेकिन हम दोनों यानी मैं और तुम एक दूसरे से बात करते वक्त किसी तीसरे के बारे में, यानी प्रथम पुरुष कौन सा है, वो थर्ड पर्सन है, किसी और के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हम बताएँगे वह लड़की है या लड़का है या नपुंसकलिंग है, किसके बारे में बात हो रही है वो हमें दर्शाना आवश्यक है। लेकिन मध्यम पुरुष यानी तुम और उत्तम पुरुष यानी मैं के लिए हम स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग का प्रयोग नहीं करते। बहुत इजी है। देखेंगे तुम मतलब तुम, युवाम मतलब तुम दोनों, यूयम मतलब तुम सब। उत्तम पुरुष अहम मतलब मैं, आवाम मतलब हम दोनों, वयम मतलब हम सब।
ठीक है? आगे बढ़ेंगे बच्चों, ये जान लिया। अब हम कैसे वाक्य प्रयोग करना है, वो हम देखेंगे। तो हमें अभी क्या मिल गया? हमें कर्ता मिल गया। वो इस, वो पहले अभी अब बताया कि वो संज्ञा का हो या सर्वनाम का हो तो ये सारे शब्द जो है वो सर्वनाम के हैं। लेकिन इनके जगह मैं और तुमको छोड़ के अगर स, सा, तत् की बात की जाए तो सा की जगह हम राम का प्रयोग कर सकते हैं। राम स्कूल जाता है तो रामा विद्यालय गच्छति कर सकते हैं। रमा विद्यालय जाती, रमा विद्यालय गच्छन्ति, गच्छति सॉरी। इसी तरह राम और श्याम विद्यालय जाते, राम और श्याम च विद्यालय गच्छत हो जाएगा। तो उसी प्रकार बच्चों, यहाँ पे हम सर्वनाम की जगह संज्ञा का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन तुम और अहम की जगह जो ये दोनों सर्वनाम है, इसमें हम संज्ञा का प्रयोग नहीं करते हैं। आगे बढ़ेंगे, धातु रूप देखेंगे, वर्तमान का लट लकार देखेंगे बच्चों, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। पठती पठत पठंती, पठसी पठत पठत, पठामी पठावा पठाम। अब यहाँ पे हम करेंगे सह पठती, तौ पठता, ते पठंती। त्वं पठसी, युवाम पठ पठता, यूयम पठत। अहम पठामी, आवाम पठावा, वयम पठामः। ठीक है, इस तरह से हम बनाएँगे। यानी जिस भी पुरुष का अगर कर, जिस भी पुरुष का कर्ता है, अगर प्रथम पुरुष का कर्ता है तो क्रिया प्रथम पुरुष का कर्ता है और वो एक वचन का है तो हम क्रिया भी प्रथम पुरुष एक वचन का ही लेंगे। अगर कर्ता जो है द्विवचन का और मध्यम पुरुष का है तो क्रिया भी हम द्विवचन और मध्यम पुरुष का ही लेंगे। यानी जिस भी वचन और जिस भी पुरुष का करता है उसी वचन और उसी पुरुष का क्रिया भी होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे यहाँ पे यहाँ पे मैंने गम का पांचों लकार में लिया बच्चों। तो हमें यहाँ पे आपके उसमें जो है वो सारे के सारे लंग लकार का प्रयोग हुआ है। तो एक बार हम लंग लकार का रूप देखेंगे, धातु रूप। अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन। अगच्छ, अगच्छ, सॉरी, अगच्छतम, अगच्छत। अगच्छम, अगच्छाव, अगच्छाम। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, देखेंगे कैसे हमें वाक्य शुद्ध, वाक्य सॉरी वाक्य में वचन का परिवर्तन करना है। बच्चों देखिए यहाँ पे दिया है बहुवचन और यहाँ पे क्या प्रयोग किया गया है, द्विवचन का प्रयोग किया गया है। ठीक है ना।
युवाम पाठम अस्मरतम। युवाम पाठम अस्मरतम। किसमें हमें बदलना है? बहुवचन में बदलना है। तो कैसे होगा? युवाम। त्वम युवाम यूयम। युवाम की जगह क्या हो जाएगा? यूयम। बहुवचन, द्विवचन का युवाम है, बहुवचन यूयम हो जाएगा। कर्म वैसे ही रहेगा पाठम और क्रिया चेंज हो जाएगी, क्या हो जाएगा? अस्मरत। बच्चों, यहाँ पे हलंत नहीं होगा, गलती से यहाँ पे हलंत आ गया है। तो यहाँ पे अगर आप हलंत हटा दें तो ये हो जाएगा अस्मरत। ठीक है, आगे देखेंगे। दूसरा है, यहाँ पे आप हलंत हटा दीजिए बच्चों, ये हलंत गलत है। देखेंगे, यूयम पाठुम पठितुम अवांछत। यूयम पाठम अवांछत। ठीक है, द्विवचन का है ये। द्विवचन में चेंज करना है, कौन से वचन का है? बहुवचन का है। ठीक है ना, बहुवचन का है तो कैसे चेंज करेंगे हम? किसमें चेंज करना है? द्विवचन में करना है, यूयम। वापस से युवाम में आएँगे तो हम युवाम पठितुम, क्रिया वैसे ही, सॉरी कर्म वैसे ही रहेगी, लेकिन क्रिया चेंज हो जाएगी। द्विवचन में क्या हो जाएगा? अवांछतम, अवांछतम। चलिए आगे देखेंगे। युवाम शिक्षकेन सह किम अपठत, वे दोनों शिक्षक के साथ क्या पढ़ रहे हैं? ठीक है, किसमें चेंज करना है? बहुवचन में। क्या हो जाएगा युवाम की जगह? यूयम। शिक्षकेन सह किम, कर्म वैसे ही रहेगा, यूयम की जगह क्या हो जाएगा? अपठ। आगे देखेंगे, यूयम फलानी मा अतोटयत, एक वचन में चेंज करना है। ठीक है, यहाँ पे बच्चों अपठत होगा, अपठत होगा। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। यूयम फलानी मा अटोटयत, एक वचन में चेंज करना है, बदलना है, तो क्या हो जाएगा यूयम का? त्वम फलानी मा, यानी कर्म वैसे ही रहेगा, क्रिया चेंज हो जाएगी, क्या हो जाएगा? अत्रोटयत, अत्रोटय। आगे देखेंगे, अंग तुम तीव्रम अधाव, तुम तेजी से दौड़े, किसमें चेंज करना है? द्विवचन में। क्या हो जाएगा यहाँ पे? तुम का युवाम चेंज हो गया, कर्म वैसे ही रहेगा और क्रिया पुनः चेंज होगी, अधावत, अधावतम। ठीक है बच्चों।
आप फिर से देख लीजिए एक बार। युवाम पाठम अस्मरत, चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा? यूयम पाठम अस्मरत, हलंत नहीं होगा, बाय मिस्टेक वहां पे हो गया बच्चों। आगे देखेंगे, यूयम पठितुम अवांछत, द्विवचन में युवाम पठितुम अवांछतम। नेक्स्ट, युवाम शिक्षकेन सह किम अपठत, यूयम शिक्षकेन सह किम अपठत, तो आएगा यहाँ पे यूयम फलानी मा अटोटयत, एक वचन में चेंज करने पे क्या होगा? त्वम फलानी मा अटोटयत। त्वम तीव्रम अधावह, द्विवचन में चेंज होगा तो क्या होगा? युवाम तीव्रम अधावतम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलेंगे तीसरे बिट पे भाषिक कार्य के निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध कीजिए। तो बच्चों आगे जो समझाया गया है आपको शुद्ध करने के लिए वो क्या हो जाएगा? वापस से वही होगा, यानी कि हमें वापस से कर्ता के अकॉर्डिंग, कर्ता के अनुसार अपनी क्रिया को बदलना है। अगर क्रिया अपने कर्ता के अनुसार अपने कर्ता के ही विभक्ति, सॉरी कर्ता के ही वचन और पुरुष में नहीं है तो वो वाक्य अशुद्ध हो जाता है। जिस प्रकार से यहाँ पे दिया है, उद्याने पुष्पाणि अभवत, अभवत यहाँ पे गलत है, पुष्पाणि है, बहुवचन का प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पे क्या होगा? अभवन हो जाएगा। उत्तर यहाँ पे दिया गया है अभवन, ठीक है, बाकी वैसे ही रहेगा, उद्याने पुष्पाणि अभवन, अभवत नहीं होगा। ख है सावको वने अखेलन, यहाँ पे सावको कर्ता जो है वो द्विवचन का है और क्रिया जो है वो बहुवचन की है, तो हमें क्या करना है? चेंज करना है, क्रिया को भी बहुवचन में चेंज करना है। सावकहो वने अखेलताम, ठीक है, आगे देखेंगे, अधुना सह किम अकुरुताम, अब वह क्या कर रहा है, तो सह के जगह यहाँ पे क्या दे दिया? अकुरुताम, यानी द्विवचन का दे दिया। हमें सह के साथ क्या प्रयोग करना है? एक वचन का प्रयोग करना है, तो क्या हो जाएगा? अकरोत। वृक्षात पत्राणि अपतत, वृक्ष से पत्ते, पत्राणि यहाँ पे कर्ता का कार्य कर रहा है, ठीक है, क्योंकि वह कार्य कर रहा है, पत्राणि। अपतत एक वचन का है, पत्राणि बहुवचन है, तो क्या हमें यहाँ पे क्या चेंज करना है? क्रिया चेंज करनी है। सब में क्रिया ही चेंज करनी है, किसमें चेंज करनी है? बहुवचन में करनी है, तो क्या हो जाएगा? अपतन, ठीक है, वृक्षात पत्राणि अपतन, वृक्ष से पत्ते गिरते गिरे, सॉरी। अंग का देखेंगे, वानरौ वृक्षे अकुर्दन, बंदर, दो बंदर वृक्ष पे कूदे। अकुर्दन बहुवचन का है, अवानरो दो वचन है। दो बंदर की बात की गई है तो क्या हो जाएगा? अकुर्द ताम ओके बच्चों, समझ में आया? फिर से देख लेंगे। उद्याने पुष्पाणी अभवत। अभवत जो है वो एक वचन का है तो यहाँ पे बहुवचन का प्रयोग करेंगे, अभवन, अखेलन। सावको वने अखेलन, यहाँ पे बहुवचन का है, और ये दो सावक दो वचन है द्विवचन है तो यहाँ पे हम द्विवचन का प्रयोग करेंगे, अखेल ताम। अधुना स किम अकुरुताम, सह एक वचन, अकुरुताम द्विवचन। तो हमें क्या करना है, सह के साथ एक वचन का प्रयोग करना है, सो अकरोत। वृक्षात पत्राणी अपतत, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। अपतत जो है एक वचन का है, हमें बहुवचन का प्रयोग करना है क्योंकि वहाँ पे पत्राणी है तो अपतन। और वानरो वृक्ष अकुर्दन, बंदर वृक्ष पर कूदे। तो यहाँ पे क्या है, बहुवचन का प्रयोग है, हमें कौन सा वचन प्रयोग करना है, द्विवचन का प्रयोग करना है, तो अकुर्द ताम। ठीक है बच्चों, ये सारी चीजें आप अपने पाठ्य पुस्तक में ही लिख लीजिए ताकि आप उसको अच्छे से कर सके और लिख सके। आशा है आपको ये समझ में आया होगा बच्चों। चलिए आप अपनी पढ़ाई तब तक जारी रखिए, जो भी अभ्यास प्रश्न में दिए गए हैं वो कीजिए। और भाषिक कार्य का जो दूसरा बिट है, यानी कथा को क्रम के अनुसार लगाना है, बहुत इजी जंबल वर्ड्स हैं, आपको पहले कर्ता, फिर कर्म, फिर क्रिया को प्रयोग करना है, ठीक है ना। ऐसे करके आपको सारे वो करने हैं। और रिक्त स्थानों की पूर्ति भी आपको वहां से ढूंढ के क्रिया और कर्म के अनुसार करना है, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।